नमस्कार दोस्तों यूपी का सबसे लंबा एक्स्रेजवे यानी गंगा एक्स्रेजवे का निर्मार कार सुरू हो चुका है कारदाई संस्था के अधिकारियों ने बरेली मतरा हाईवे के पास बिनावर में गंगा एक्स्रेजबे का भूमी पूजन करके इसका निर्मार कार सुरू कर दिया है आज के इस वीडियो में गंगा एक्स्रेजबे के निर्मार कार शुरू होने से लेकर अब तक की सारी लेटेस्ट अपडेट को डिटेल में जानेंगे तो वीडियो में अंते तक जरूर बने रहें एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का इंपोर्टन फेक्ट्स की लेटेश्ट और इंट्रेस्टिंग वीडियो में दोस्तो यूपी का सबसे लंबा एक्स्ट्रेजबे यानि गंगा एक्स्ट्रेजबे के लिए अब उत्तरप्रदेस की जनता का इंतजार खत्म होने जा रहा है क्योंकि रविवार यानि 10 अप्रेल को अडानी ग्रूप के अधिकारियों ने बरेली मत्रा हाइवे के पास बिनावर में भूमी पूजन करके मसीनों के जरिये भूमी के समतली करण का कार सुरू कर दिया है वहीं भूमी पूजन में अडानी ग्रूप के सुपरवाईजर केके तिवारी, इंजिनियर सौरप चोहन, रवीस कुमार चोहन आधी अधिकारी मौजूद रहे परंतु गौर करने वाली बात यह है कि जिले में गंगा एक्सरेजबे का निर्मार कार सुरू होने के वावजूद जिले के परसासने का अधिकारी और जन प्रतिनिदियों को यहां मौजूद नहीं पाया गया गंगा एक्सरेजबे का प्रिथम चरण के कार के बाद जिले में दूसरे चरण में एक्सरेजबे निर्मार का काम दाता गंज से शुरू किया जाएगा दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मेरट से प्रियाकराज तक जाने वाले गंगा एक्सरेजबे की लंबाई 594 किलोमीटर की होगी बदाईयों में यह एक्सरेजबे चार तैसीलों के 85 गाउं से होकर गुजरेगा और 95 किलोमीटर की दूरी तै करेगा गंगा एक्सरेजबे के लिए सबसे जादा बसौली के 38 गाउं में 511.22 हेक्टियर भूमी को अधिकरहित किया गया है इसके लावा बिलसी में 23.42 हेक्टियर सदर में 269.97 हेक्टियर और दातागंज तैसील में 264.93 हेक्टियर भूमी का अधिकरहित किया गया है गंगा اेक्सरेज़़ए के लिए पूरी भूमी अधिगरहंड का काम 95 फीचली से ज spricht कर लिया गया है दोस्तो इन सब के लावा गंगा एक्सरेज़़ए कब ओपन होगा X-rays Bay में क्या-क्या खुबियां होगी और X-rays Bay किन-किन कंपनियों के द्वारा बनाये जा रहा है इन सब की जानुकारी हमने अपने इस से पहले दो वीडियो में दे दी है जिने आप description में या high button पर click करके देख सकते हैं आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलते हैं कि किसी और interesting वीडियो के साथ जब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा तब तक के लिए धन्वाद